Multiple Charts एक काफी अच्छा फीचर है जो कि हर ब्रोकर प्रोइड करता है आपको Multiple Charts को यूज करना ही है क्योंकि जब आप Different Time Frames, Higher Time Frames में देखते हैं चार्ट को आपको काफी कुछ चीज़े देखने को मिलता है और अगर आप Smaller Time Frames से ट्रेट करते हैं तो आपको बड़ा Time Frames में क्या हो रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा और आप Trap भी हो सकते हैं आप इन Chart Layouts को Save भी कर सकते हैं और आप Indicators भी लगा सकते हैं इन Charts पे और Bars, Line, Candlesticks आप चूज कर सकते हैं ये Feature आपको Fires में भी मिलेगा जरोदा में आपको दिकाए था और Up Stocks में भी Multiple Charts का Feature है ये काफी useful है अगर आप Symbol पे क्लिक करते हैं तो Same Stocks सब चार्ट पे आजाएगा अगर आप Interval पे क्लिक करते हैं तो Same Time Frame सब पे आजाएगा अगर आप Crosshair क्लिक करते हैं तो एक Line आता हो दिखेगा वो हर चार्ट पे रेप्लिकेट होगा अगर आप इसको Off करते हैं तो जो चार्ट पे आप Point करेंगे सिफ उसी चार्ट पे आएगा सब चार्ट ये की जगह आजाएगा जब आप Time पे क्लिक करते हैं और भी ड्राइंग आप करते हैं कोई भी चार्ट पर वो सब चार्ट पे रेप्लिकेट हो जाएगा